नमस्कार आप देख रहे हैं खबर आज कल मैं आप सभी के साथ स्वेता चाँ खबर आज कल की न्यूज नाइट में आप सभी का स्वागत है इस न्यूज के प्रायोज़क है प्रसाद जी बजार अब अपनी दुकान करें आनलाइन बस एक प्लिक में एसोजे के टेम और न्यूज पायगुरी थाने की पुलिस ने डेर करोर रूपे की ब्राउन सुगर की साथ दो यूवको को लिया हिरासत में धाई करोर के ब्राउन सुगर की साथ तो यूवको की होई किरफतारी एसोचे के टीम और न्यूचल पाइगोडी थानी की पुलिस को एक बड़ी सफलता हासिर हुई है भाड़ी मातर में ब्राउन शुगर की साथ तो यूवको को खिरुफदार किया गया है बरामत किये गए ब्राउन शुगर की पाजारी की मत करिब धाई करोण रुपए आतर गई है मिले चानकारी के अनुसार, SGBT और न्यूचल पाइगोडी थानी की पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कारवाई करते हैं, सुलबाडी कैनल रोड में चापे मारी कर तो यूवको को खिरासत में लिया चापे मारी के दौरान, यूवको की पास से 1.300 ग्राम संदिक प्राउन शुगर परामत हुआ बताया जा रहा है कि वे यूवक प्राउन शुगर लेकर माल्दा के काली याचत से सिलेगोडी तस्वडी करने की राधी से आये हुए थे जससे पहले ही नियुचल पाईगोडी थाने की, एसोचेनल टीम वा सिलेगोडी मेट्रोपालेटन पुलस निकों नित्कर अफ़तार कर लिया यूवको की पैचान आरिफ सेख और नसेरल हक के रुपे हुए है दोनों माल्दा के निवाशनी पताय जा रहे हैं पुलिस सूत्रों के मुताबिक परामित किये गए प्राणशुगर के पाजारी कीमत करिब धाई करोड रुपे आ ही गई है बाग्डोग्रा के बैंक डूबी में हुई भीशन सरक हाथ्चा दो महिलाई हुई गंभी रुप से घायल बैंक डूबी में हुई एक भीशन सरक हाथ्चा दो महिलाई हुई कंभी रुप से घायल अभी अभी बाग्डोग्रा के बैंक डूबी से भीशन सरक हाथ्चा होने की खबर सामने आ रही है बताया जा रहा है किस हाथसे में दो महिलाई कम भी रुप से घायल हो गया मिले चानकारी के अनुसर आज दो बहर एक स्कूटी बाग टुपड़ा से द्रिहाना की ओर जा रही थी स्कूटी बैंक डोबी के 18 के सामने बंपर पार कर रही थी तब फीचे से एक जारपया वहाने आकर स्कूटी को जोड़ार टक्कर मार दी टक्कर के बाद स्कूटी सरग पर जापल दे हाथसे में स्कूटी पर सबवार तोनों महिलाई के खायल होणे की खमर सामने आई है हाथसे के तुरन बाद उग्दिलाखी में इस्थानी निवाशी की भीरोबर बड़ी पॉकिपर उम्रे भीर द्वारा खायलों को रेस्क्यू कर प्रात्मी के लाज के लिए सेना के अस्पताल महुचाए गया सिलेगोडी नगर निगम के वाड नमर 20 के समीती ने आम जनों के हित्मे की एक पहल प्लास्टिक बोटल वा रैपर के बदले दिया जाएगा एक किलो चावल नगर निगम के वाड नमर 20 के समीती ने आम जनों की हित्मे की एक पहल सिलेगोडी नगर निगम के वाड नमबर 20 समिती ने आम जनों में नेगू के प्रती जागरुकता पैदा करने के लिए जागरुकता अभ्यान चलाया यह जागरुकता अभ्यान आज नीता जी हाई स्कूल के सामने से सुरू हुई इस अभ्यान में दिचिक पाउडर और मंचर मारने वाली दवायों का चिरकाव में किया गया इस पेज पार्षद अभे बसु ने पैकिंग प्लास्टिक के बोतल और चिप्स के पैकेट की बदले में लोगों को एक किलो चावल देने की कुछ न की आज पार्षद अभे बसु ने कहा कि वाड नमर 20 का बड़ा हिस्सा करीबी के रेखा से दीचे जीवन यापन करता है इसलिए उनके लिए यह योजनाव बनाई गई है अगर वो प्लास्टिक के पूतल और रैपर देते हैं तो बदले में उन्हें एक किलो चावल दिया जाएगा इससे दो काम होंगे एक तो इन सब साथरों से एको ब्रेट बनाई जाएगी और चावल से उन गड़ीब लोगों की अस्थाई भूजन की समस्या को पूरा किया जा सकेगा इस मौके पर वहां मेर परिसद मानिक दे और अध्यक्ष मिलिस सिन्हा वकाई फॉर्ट निपासी पस्तिया है सोला महिने की वकाय वेतन की मांग को लेकर बारत दिनों से धरने पर बैठे बियसनल के अस्थाई करम चाड़ी सोला महिने की वकाय वेतन की मांग को लेकर बारत दिनों से धरने पर बैठे बियसनल के अस्थाई करम चाड़ी बियसनल के अस्थाई करम चाड़ी अपने सोला महिने के वकाय वेतन की मांग को लेकर कड़े बारत दिनों से धरने पर बैठे है उनका यह धर्णा प्रदेशित भारत संचार निकम के विबिन कारेलियों के सामने कड़े 12 दिनों से चाड़ी है इसे बेच आज हर्ताल पर पैठे ब्येसनल के अस्थाई करम चाड़ियों ने कहा कि हर्ताल से आम लोगों को हुई परिसानियों के लिए प्रबंदन पूरी तरह से चिमेदार है उनकी शिकायत है कि उनके 16 महीने की वेतन का भुटान नहीं किया गया उनका आरोप है कि दाश रिंचिरी के सांसत ने उनने पूजा से पहले यह आश्वाशन दिया था लेकिन अभी तक कोई समाधान नहीं हुआ इस वज़े से उन्होंने यह मांग की है कि जब तक उनका बकाया भीतर नहीं दिया जाता तब तक उनकी हर्ताल योगी जारी रहेगी Smile Group NGO ने सफलता पूरवक कम्प्लीट की अपने पाँच वी वरसघार कई वरसों से करते आ रहे हैं समाध सेवा हमेशा से लोगों की मदद करने वाले और लोगों की सहाइता करने के लिए हमेशा सामने आने वाले एक संस था स्माइल ग्रूप ने सफलता बुरा गाज उपना पात साल पुरा कर लिया है इस औसर पर आज के दिन पे स्माइल ग्रूप में समाजिक कार्य कर इस दिन को मनाए गया स्माइल ग्रूप के सदश्य लिए आज असहाई लोगों की बीच प्लैकेट और खानी का मतर गया साथ लोगों के साथ गेग कार्ट कर इस दिन को सलिप्रेट किया आपको बता दें कि स्माइल ग्रूप हमेशा असहाई लोगों की मदद के लिए आगे रहती है और कभी भी लोगों की मदद करने से पीछे नहीं हटते उन्होंने अपने पाँचवे वर्सकार भी इसी तरह लोगों के चेरे पर खुशिया लानी के साथ मनाया है पहली बार बाग्डोग्डा के चितरंजन स्कूल में पहली बार आयोजित होने जा रही है बताया जाड़ा है कि अम्मीला तीन दिनों तक चलेगी इसके दोरान विबिन जागरुकता भ्यान भी चलाए जाएंगे तो वही इस मेले में मरिचको, आयरफे, योगी हैमपेथी जैसे कई चीजों के बारे में विस्तार सचानगारी दिल पाएगे जिससे वो अपने बहतर इलाज करवा पाएंगे आपको बता दें कि अम्मीला कल दो पहर खड़िब एक बचे से सुरूप उचाएगे इसे लेकर वाग्रुणा की चितरंचन स्कूल में तैयारी अंतिम चरण पर है तो वहीं तीन दिनों तक चलने बाले सुपेले में लोग आकर अपना इलाज भी खरवा पाएंगे अभी तक आप देख रहें थे खबराचकल आगे की और जानकारी के लिए देखते हैं खबराचकल और बने रहें खबराचकल पर धन्यवाद